StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों मैं आपको बता दूं, Pakistan के बलूचिस्तान में, जैसा कि आप इस मैप में देख सकते हो येलो कलर में ये जो बलूचिस्तान वाला इलाका है, यहां पर कुछ बड़ा होने जा रहा है, क्योंकि बलोच लिबरेशन जो आर्मी है उन्होंने ऑपरेशन लॉन्च कर दिया और कहा है कि यहां पर वो इसको लिबरेट करके रहेंगे। ऑलरेडी मैं आपको बता दूं कि वहां पर जो बोलन डिस्ट्रिक्ट है, मैं भी आपको आगे मैप में सब कुछ दिखाऊंगा, वहां पर जो शहर भी है माच शहर, उन सभी एरियाज को कैप्चर कर लिया। ये आप देख सकते हो, Mach city and nearby areas under our control for past 15 hours, ऐसा Baloch Liberation Army के द्वारा कहा गया है। तो आज मैं आपको इसके बारे में डिटेल से जानकारी दूंगा, साथ ही साथ जो एरिया है उसके बारे में जानेंगे, आपको काफी कुछ जानकारी होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर आप में से जो भी लोग UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं, एक ऐसा बैच चाहते हैं जिसके अंदर प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ की आपको एक बैच में तैयारी कराई जाए। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं, StudyIQ का ये जो फाउंडेशन बैच है, इसमें आपको एक पर्सनल मेंटर भी अलॉट किया जाता है। यहां पर आपको आपके लिए जो टेस्ट सीरीज है वो भी सब कुछ होती है, लाइव क्लासेस होता है, कुछ भी और एक्स्ट्रा लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सिंपली हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करिए कोड ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल जाए। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए, Baloch Liberation Army, जिनका मकसद है कि Pakistan में ये जो सबसे बड़ा प्रोविंस आप देख रहे हो बलूचिस्तान, उसको लिबरेट कराना, उन्होंने क्लेम किया है, ट्यूसडे को स्टेटमेंट जारी किया गया है कि बलूचिस्तान के माच शहर में और उसके आसपास एरियाज को पिछले 15 घंटे से इन्होंने यहां पर सराउंड करके रखा हुआ है, अपने अंडर में कैप्चर कर लिया है। देखो मैं आपको दिखाता हूं, ये जैसा कि आप बलूचिस्तान ये आप देख पा रहे हैं और इसकी जो कैपिटल है क्वेटा, उसके जस्ट पास में ही यहां पर यह शहर मिलेगा, माच शहर। अगेन ये आप देख सकते हो क्लोजअप, ये क्वेटा शहर हो गया और उसके जस्ट नीचे यहां पर आप देखिए ये माच शहर है। और ये जो माच शहर है ना, ये बेसिकली जो डिस्ट्रिक्ट है वहां पर बोलन डिस्ट्रिक्ट, वहां पर था। बेसिकली अगर आप देखिए यहां पर अगेन ये जो डिस्ट्रिक्ट आप देख रहे हो, पहले इसको बोलन डिस्ट्रिक्ट कहा जाता था, लेकिन इसका नाम अभी हो गया है कच्ची डिस्ट्रिक्ट, ये वाला जो मैं मार्क कर रहा हूं। इसी डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये माच शहर जो मैंने आपको बताया वो देखने को मिलता है। तो यहां पर और इसके आसपास का जो पूरा इलाका है इसको Balochistan Liberation Army ने कैप्चर कर लिया है। और यहां पर स्टेटमेंट भी जारी किया गया, आप देख सकते हैं जियान बलोच के द्वारा, जो कि Baloch Liberation Army के स्पोक्स पर्सन है, उनकी तरफ से कि four Baloch freedom fighters of the Majeed Brigade have made the ultimate sacrifice, मतलब कि इनके जो तीन साथी हैं वो इस पूरे प्रकरण में मारे गए हैं। लेकिन इसके साथ साथ उनके द्वारा यह बोला गया है कि Baloch Liberation Army special tactical operation squad इन्होंने जो एंट्री और एग्जिट रूट होता है उस पर्टिकुलर एरिया का, उसको एक तरह से कंट्रोल में ले लिया है, क्योंकि वहां पर इन्होंने क्या किया है, कई सारे जो एक्सप्लोसिव माइंस वगैरह होती हैं उन सारे चीजों को वहां पर बिछा दिया है ताकि Pakistan की आर्मी जब उधर एंटर करने की कोशिश करे तब उनके ऊपर ये ब्लास्ट हो जाए। तो ये सारी चीजें की गई हैं। फिर इसके साथ बोला गया है कि Fateh squad has taken charge of key location, मतलब कि उस एरिया में जो इंपॉर्टेंट लोकेशन जैसे पुलिस स्टेशन हो गया, रेलवे स्टेशन हो गया, कई सारे एरियाज में जो पूरा कैप्चर करने वाली चीजें होती हैं वो Baloch Liberation Army ने की हैं। वैसे मैं आपको बता दूं, इसके जस्ट पहले ही यहां पर जो बलूचिस्तान के इंटरिम इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं, इनकी तरफ से बयान आया था कि Baloch Liberation Army ने तीन साइमल्टेनियस मिलिटेंट अटैक किया है। ये आप देख सकते हो, Pakistan की तरफ से यह कहना था कि करीब पंद्रह लोग टोटल मारे गए हैं, क्योंकि यहां पर तीन अटैक एक साथ Baloch Liberation Army ने किया था, लेकिन हम उनको वहां से हटाने में कामयाब रहे। लेकिन दूसरी तरफ यहां पर जो Baloch Liberation Army है उनका कहना है कि देखिए हमने यहां पर कई सारे रॉकेट्स वगैरह फायर किए हैं और वो जो पूरा इलाका है वो अभी हमारे अंडर में है, क्योंकि उनका कहना था कि हमने जो मेन कैंप है पाकिस्तानी फोर्सेस का, क्योंकि बलोच के लिए जो पाकिस्तानी आर्मी है वो क्या है, वो एनिमी की तरह है, दुश्मन की तरह है, तो उनके दुश्मन के जो फोर्सेस के मेन कैंप्स थे उनको हमने एक तरह से घेर लिया ताकि यहां पर जो इंपॉर्टेंट पोजीशंस है वो हम ले सकें और साथ ही साथ यहां पर जो, जो पाकिस्तानी फोर्सेस हैं उनको एक तरह से हमने जो एरिया कैप्चर किया है उसमें ना आने दें। इसके अलावा आप देख सकते हैं अगेन इनके द्वारा बोला गया है कि Fidayeen of Majeed brigade will fight till their last bullet, मतलब इनके जो साथी लोग हैं वो लास्ट बुलेट तक लड़ते रहेंगे। और अभी तक मार्च के अंदर जो भी फाइट हुआ है जिसकी वजह से पैंतालीस पर्सनल की मृत्यु हुई है, मतलब Baloch Liberation Army का कहना है कि पाकिस्तानी फोर्सेस के पैंतालीस जो जवान हैं वो अकेले मार्च के अंदर मारे गए हैं और दस लोग करीब पीर घाइब अटैक वहां पर पास में इलाका है वहां पर भी मारे गए हैं। तो एक तरह से आप ये समझिए कि Baloch Liberation Army ने डायरेक्ट चैलेंज कर दिया है अब Pakistan की आर्मी को, एक तरह से मैसेज सेंड करने की कोशिश की है। Baloch Liberation Army ने एक स्टेटमेंट भी जारी किया और कहा है कि बलूचिस्तान में जितने भी यूथ हैं, युवक हैं, वो बलोच फ्रीडम फाइटर्स को ज्वाइन कर लें ताकि हम चाहते हैं कि हमारे मदरलैंड से, हमारे जमीन से पाकिस्तानी फोर्सेस को निकाला जा सके। इनफैक्ट यहां पर जो स्टेटमेंट है उसमें बताया गया है, दिखाया गया है कि कैसे जो कावर्डली नेचर है एनिमी फोर्सेस का, मतलब वो एक तरह से इशारा कर रहे हैं कि जो पाकिस्तानी फोर्सेस हैं वो काफी, अ, कावर्डली नेचर है उनका और उसी की वजह से हम उनको एक्सपोज करना चाहते थे। और सिर्फ यही नहीं, Baloch Liberation Army ने जो स्टेटमेंट जारी किया उसमें डायरेक्टली चैलेंज किया है पाकिस्तानी फोर्सेस को और कहा है कि अगर आप में दम है तो आइए हमारे सामने फाइट करके दिखाइए। उन्होंने देखिए क्या लिखा है, we openly challenge Pakistani military the killer of innocents to come and face Baloch freedom fighters who are freely roaming the street of Mach शहर। मतलब जो माच शहर मैंने भी आपको मैप में दिखाया, वहां पर बलूचिस्तान ने पूरी तरह से कैप्चर कर रखा है और चैलेंज कर रहे हैं वो लोग कि अगर पाकिस्तानी फोर्सेज में दम है तो हमारे सामने आए और हमसे फाइट करके दिखाए। ये सिचुएशन हो गई है। अब देखिए ये सब कुछ जो किया जा रहा है ना, वो एक्चुअली Baloch Liberation Army ने एक ऑपरेशन जारी किया है, लॉन्च किया है, जिसका नाम है Dara-e-Bolan. इसी के तहत ये सब कुछ हो रहा है। और इस ऑपरेशन के अंदर मैं आपको बता दूं, Baloch Liberation Army की कई सारी जो एलीट यूनिट्स हैं, इनके जो फाइटर्स हैं वो सभी शामिल हो गए हैं। जैसे कि मैं आपको बता दूं, इनके अंदर मजीद ब्रिगेड आता है, स्पेशल टैक्टिकल ऑपरेशन स्क्वाड आता है, फतेह स्क्वाड आता है, इंटेलिजेंस विंग आता है। ये सभी लोग एक साथ आ गए हैं और अब ये पाकिस्तानी फोर्सेस को फाइट कर रहे हैं। इनफैक्ट ये जो जियान बलोच हैं, जो स्पोक्स पर्सन हैं, उन्होंने यहां पर एडवाइस किया है माच शहर के जितने भी लोग हैं और आसपास के इलाके में जो लोग हैं वो घर में ही रहें और हाईवेज वगैरह को अवॉइड करें, क्योंकि जिस तरह की एक्टिविटीज हो रही हैं यहां पर काफी सारी प्रॉब्लम्स हो सकती है, उनकी जान भी जा सकती है। ये जो ऑपरेशन है मैं आपको बता दूं, बताया जा रहा है कि इस ऑपरेशन की वजह से माच शहर के कई सारे इंपॉर्टेंट जगह जैसे जेल हो गया, माच जेल हो गया, इसके अलावा गवर्नमेंट के बिल्डिंग्स हो गए, उन सबको काफी ज्यादा डैमेज हुआ है। और जैसा मैंने आपको पहले भी बोला था कि जो रेलवे स्टेशंस वगैरह हैं उन सबको कंट्रोल कर लिया गया है और वहां तक जाने के जो चेक पॉइंट होते हैं, मतलब जो माच के अंदर जो कैंटोनमेंट एरिया हो गया, रेलवे स्टेशन हो गया, वहां पर जाने के लिए जो चेक पॉइंट वगैरह होते हैं उसको भी इन फाइटर्स ने टेक ओवर कर लिया है। अब देखना होगा कि यहां पर पाकिस्तानी फोर्सेस क्या कर पाती है, लेकिन कहीं ना कहीं जो डेवलपमेंट हुआ है वो बहुत सिग्निफिकेंट शिफ्ट है in control over strategic position. कुछ इंपॉर्टेंट पोजीशंस होते हैं, अगर आप उन पोजीशंस पर हो तब तक तो चीजें ठीक हैं, लेकिन अगर जैसे पाकिस्तानी फोर्सेस ने ये स्ट्रैटेजिक पोजीशंस खो दी हैं तो अब देखना होगा कि वो कैसे Baloch Liberation Army से फाइट कर पाते हैं। इनफैक्ट कई सारे वीडियो सामने आ रहे थे, सोशल मीडिया में वायरल हो रहे थे, उसमें देखने को मिल रहा था कि कैसे जो Baloch Liberation Army है उन्होंने पल-, पुलिस और पैरामिलिट्री के कई जवानों को हॉस्टेज बना लिया है, बंदी बना लिया है। तो काफी गंभीर सिचुएशन उस समय वहां पर हो गया है। वैसे मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं, अभी जस्ट दो हफ्ते पहले अगर आपको याद हो तो ईरान ने यहां पर हमला किया था, लॉन्च किया था जो आर्म्ड ग्रुप्स हैं बलूचिस्तान के अंदर वहां पर रहते हैं उनके ऊपर। और इसको देखते हुए जो Pakistan की फोर्सेज हैं, आर्मी है, उन्होंने भी यहां पर रिटेलिएशन में फायर किया था सिस्तान और बलूचिस्तान प्रोविंस में, मतलब ये जो इलाका है ईरान का वहां पर लॉन्च किया, जिसकी वजह से बलूचिस्तान के कई लोग मारे गए। इसी को देखते हुए क्या हुआ, यहां पर जो Baloch Liberation Army है उन्होंने अनाउंस कर दिया, we announce war on Pakistan. मैं आपको दिखाता हूं इन्होंने क्या बोला उस समय, Pakistan will have to pay a price for it, the group warned, and now the Baloch Liberation Army will not remain silent, we will avenge it and we announce war on the state of Pakistan. तो दो हफ्ते पहले ही इन्होंने अनाउंस कर दिया था कि हम जो Pakistan के ऊपर वॉर है वो वो एक तरह से लॉन्च कर रहे हैं। और फाइनली इन्होंने जो ऑपरेशन है मैंने आपको बताया Dara-e-Bolan, उसको भी यहां पर लॉन्च कर दिया है। खैर जाने से पहले मैं आपको Baloch Liberation Army के बारे में बता दूं, ये आर्म्ड ग्रुप बैन है Pakistan के अंदर। Pakistan ने इनको टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर कर रखा है और बेसिकली आपको बलूचिस्तान के एरिया में ये लोग देखने को मिलते हैं और ईरान के भी कुछ इलाके में देखने को मिलते हैं। इनका मेन मकसद है कि इसको जो बलूचिस्तान वाला एरिया है उसको Pakistan से आजाद कराया जाए। और मैं आपको बता दूं इनका मेन कारण यह है कहने का कि ये सबसे बड़ा प्रोविंस है और सबसे ज्यादा रिसोर्सेज आपको इसी प्रोविंस में देखने को मिलते हैं। चाहे आप माइनिंग की बात करिए, मिनरल रिसोर्स की बात करिए, नेचुरल गैस की बात करिए, सबसे ज्यादा पा, पूरे Pakistan में आप चीज देखोगे तो वहीं पर है। लेकिन इनके पास कि, किसी भी प्रकार का जो पॉलिटिकल पावर है वो नहीं देखने को मिलता। Pakistan के जो बाकी के जो फोर्सेज हैं उन्होंने एक तरह से एक्सप्लॉइट किया है वहां पर, और इसीलिए इनकी कंप्लेन रहती है कि हमारे पास इतने रिसोर्स होने के बावजूद भी हम बहुत ज्यादा गरीब हैं इस पूरे रीजन के अंदर। देखते हैं दोस्तों इसको लेकर आगे क्या होगा, बट आपका क्या सोचना है इसको लेकर कमेंट में मुझे जरूर बताइएगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हैं कि East Balochistan is divided from the rest of Sindh and Punjab by what? मतलब ये जो आप देख रहे हो ना, ये जो ईस्ट वाला बलूचिस्तान का पूरा इलाका है, तो पंजाब और सिंध से ये कौन से माउंटेन और फिर रेंजेस से घिरा हुआ है, ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, अगर आप वहां पर नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी कोर्स को लेना चाहते हैं स्टडी आईक्यू पर, just use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।